तो दोस्तों, आपको फुल मार्क्स दिलाने के वादे के साथ आज मैं हाजिर हूँ नए टाइप के वीडियोस लेकर, जिसमें हम फास्टेस्ट स्पीड से पढ़ेंगे। बोर्ड एक्सप्रेस भी चलती रहेगी, लेकिन आज आपको साथ-साथ बुलेट ट्रेन की सवारी भी करवा देते हैं। केवल इतने समय में जितने में आप दो सॉन्ग सुनते हैं, हम एक यूनिट को कंप्लीट करेंगे। सबसे पहला नंबर सॉलिड स्टेट का ले लेते हैं। सॉलिड स्टेट में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जहां से आपसे बार-बार पूछा जाता है वो है डिफेक्ट्स के ऊपर। जब भी सॉलिड का टेम्परेचर बढ़ाया जाता है तो उसका परफेक्टली जो अरेंजमेंट है वो बिगड़ जाता है, इसको डिफेक्ट बोलते हैं। अगर वो अराउंड एन एटम और आयन होता है तो उसको पॉइंट डिफेक्ट बोलते हैं, और एंटायर रो में होता है तो उसको लाइन डिफेक्ट बोलते हैं। पॉइंट डिफेक्ट्स अपने सिलेबस में है जो थ्री टाइप्स के हैं, stoichiometric, non stoichiometric and impurity defect. तो सबसे पहले स्टोइकियोमेट्रिक में है शॉटकी और फ्रैंकल डिफेक्ट। शॉटकी में क्या होता है, इक्वल नंबर ऑफ कैटायन और एनायन स्पेस से मिस हो जाते हैं, जबकि फ्रैंकल में क्या होता है, कोई भी आयन अपनी जगह छोड़कर इंटरस्टिशियल साइट्स में आकर बैठ जाता है। इसमें और क्या होता है, जब दोनों आयन यहाँ से चले गए तो मास डिक्रीज हो जाएगा, मास डिक्रीज हो जाएगा, डेंसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये भी डिक्रीज हो जाएगी। इसमें डेंसिटी के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये सेम रहेगी क्योंकि कुछ बाहर गया ही नहीं है, इसके अंदर ही है। क्योंकि इसमें होल्स क्रिएट हो गए तो इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी। इसके अलावा इसमें जो कोऑर्डिनेशन नंबर है वो ज़्यादा होना चाहिए ताकि कुछ चले भी जाएं तो ज़्यादा फर्क ना पड़े। साइज कैटायन और एनायन का लगभग बराबर हो, ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, ताकि ये अरेंजमेंट बिगड़े नहीं। इसमें साइज सेम नहीं होना चाहिए, अलग-अलग होना चाहिए। ज़्यादा छोटे बड़े होंगे तभी बीच में स्पेस बनेगा और बीच में आके फिट हो सकता है। इसके एग्जाम्पल जैसे NaCl है, KCl है, CsCl है, इसके अलावा AgBr है। वन मार्क का वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, AgBr वो कंपाउंड है जिसमें शॉटकी और फ्रैंकल दोनों टाइप के डिफेक्ट पाए जाते हैं। इसके एग्जाम्पल जैसे ZnS है, AgI है, AgCl है, AgBr, क्योंकि इसमें दोनों टाइप के डिफेक्ट पाए जाते हैं। दूसरा नॉन स्टोइकियोमेट्रिक, इसमें फॉर्मूला डिस्टर्ब नहीं होता है, इसमें फॉर्मूला डिस्टर्ब होता है। दो टाइप का है, मेटल एक्सेस की वजह से या उसकी डेफिशिएंसी की वजह से। इंप्योरिटी में पी टाइप और एन टाइप, इनमें फॉर्मूला डिस्टर्ब होता है, वो क्या है, नॉन स्टोइकियोमेट्रिक। टू टाइप्स के हैं, metal excess, metal deficiency. Metal की एक्सेस मींस पॉजिटिव वाले की एक्सेस कैसे हो सकती है, दो तरीके हैं, या तो कोई एक्स्ट्रा कैटायन आ जाए तब वो ज़्यादा हो जाएगा, या फिर कोई नेगेटिव वाला वहां से चला जाए तो पॉजिटिव ज़्यादा बच जाएंगे। मींस टू टाइप्स हैं इसकी, presence of extra cation and anion vacancy. Presence of extra cation में क्या होगा, कोई भी जो कैटायन है एक्स्ट्रा कैटायन प्रेजेंट होगा इंटरस्टिशियल साइट में, और न्यूट्रल बनाने के लिए उसकी नेबरिंग साइट्स में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ही हम ZnO को हीट करते हैं, गर्म करते हैं, तो Zn2 पॉजिटिव बनता है Plus half O two plus two electrons, तो जेड एन टू पॉजिटिव ये किसी इंटरस्टिशियल साइट में वैकेंट स्पेस में प्रेजेंट होगा और इलेक्ट्रॉन्स इसके नेबरिंग साइट्स में प्रेजेंट होंगे, तो एक्स्ट्रा कैटायन प्रेजेंट है मींस मेटल की एक्सेस होगी। एनायन वैकेंसी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछते हैं, व्हाट आर एफ सेंटर, तो मैं आपको बता रहा हूँ एनायन वैकेंसी में क्या होता है। एनायन वैकेंसी यानी कि एनायन अपनी जगह छोड़कर चला जाएगा, खाली जगह छोड़ देगा। फॉर एग्जाम्पल ये NaCl का क्रिस्टल्स था, सोडियम वेपर्स की प्रेजेंस में इसको गर्म किया, जैसे ही गर्म किया तो इसके ऊपर जो सोडियम वेपर्स हैं इलेक्ट्रॉन छोड़कर ये Na पॉजिटिव के रूप में कन्वर्ट हो गए, और जैसा ही ये हुआ तो यहाँ पर जो एनायन प्रेजेंट थे जैसे Cl नेगेटिव, जी ललचाए रहा ना जाए, तो क्या हुआ, एनायन यहाँ से अपनी जगह छोड़कर ऊपर चला गया, इसके साथ साथ कंबाइन कर गया। अब ये जो इलेक्ट्रॉन Na ने छोड़ा है, गौर कीजिएगा, वो इलेक्ट्रॉन यहाँ आके इस खाली जगह पर बैठ जाता है इस एनायन की कमी पूरी करने के लिए, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी बनाने के लिए। ये जो ऐसे होल्स बनते हैं इन्हीं को कहा जाता है F centre. F German word है फेब्रे, फेब्रे मीन्स कलर। और जब ये सारा प्रोसेस होता है कि ये यहाँ जा रहा है, इसके साथ कंबाइन करा, तो जो एनर्जी रिलीज होती है उससे इस क्रिस्टलों को इनको कलर मिलता है। तो याद रखें F centres are responsible for imparting colour to the crystals. ये है एनायन वैकेंसी का डिफेक्ट। दूसरा मेटल एक्सेस, तो ये दो तरीके के एक्सेस। मेटल डेफिशिएंसी में क्या होगा, ज्यादातर ट्रांजिशन मेटल्स में पाई जाती है जिसमें वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स होती हैं, तो किसी भी एक कैटायन, कोई भी एक कैटायन हो वहां से मिस हो जाता है और उससे हायर चार्ज का वहां आकर बैठ जाता है। ये होता है मेटल की यानी कि उसकी डेफिशिएंसी होगी, उसकी बजाय दूसरा आके वहां बैठ गया। अब इम्प्योरिटी डिफेक्ट है। इम्प्योरिटी का मतलब यही नहीं है कि नुकसान करेगा, ये प्रॉपर्टीज को सुधारता है। दो तरह से ये कोवेलेंट सॉलिड्स में होती है, एक इम्प्योरिटी डिफेक्ट है आयनिक सॉलिड्स में। जैसे अगर आपके पास NaCl का क्रिस्टल है और इसके अंदर अगर आपने स्ट्रोंशियम क्लोराइड डाल दिया तो SR पर 2 पॉजिटिव होता है, तो दो Na पॉजिटिव को ये क्रिस्टल में से भगा देगा और इसकी जगह अकेला एक, क्योंकि इसके ऊपर दो चार्ज हैं तो साइड में तो एक में बैठेगा, दूसरी खाली रह जाएगी, तो टू एन ए हमको यहाँ से भगाने पड़ेंगे। और ये एक टाइप की डोपिंग है, टाइप क्या डोपिंग ही है, हमने इसको मिक्स कर दिया है। कोवेलेंट में दो टाइप की है, P type, N type. P group 14 वाले हैं, इनके साथ अगर आप 13 वालों को मिक्स करते हैं तो एक इलेक्ट्रॉन कम है यानी कि पॉजिटिव है तो वो पी टाइप बनेगा, और अगर आप उनके साथ 15 ग्रुप को लेकर आते हैं तो आपके पास क्या आएगा, एन टाइप बनेगा। क्योंकि ग्रुप 14 है, 15 वाले को आप लेकर आए तो 4 बॉन्ड तो बना लेगा, एक फ्री बच गया इलेक्ट्रॉन, यानी कि एक नेगेटिव फालतू बच गया तो वो क्या है, एन टाइप है। ग्रुप 14 है, 13 वाले को लेकर आए तो क्या होगा, पॉजिटिव टाइप बनेगा। ये थे टोटल अपने डिफेक्ट सॉलिड।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछते हैं मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के बेस के ऊपर। मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के बेस के ऊपर सॉलिड मेनली फाइव टाइप्स के हैं। Diamagnetic which are repelled by the magnetic field, क्योंकि इनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं तो ये रिपेल होते हैं। H two N I C L इसका एग्जाम्पल है। पैरामैग्नेटिक वो हैं जो अट्रैक्ट होते हैं मैग्नेटिक फील्ड से, क्योंकि इनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। O two C U two positive इसका एग्जाम्पल है। फेरोमैग्नेटिक, फेरो नाम से ही देखो कैसा लग रहा है, तो इसका मैग्नेटिज्म बहुत ज़्यादा होता है फेरोमैग्नेटिज्म का, F E C O N I. इसके पीछे कारण क्या है, यहाँ से भी एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, ध्यान रहे। फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस के जो मेटल आयंस होते हैं वो स्मॉल रीजन्स के रूप में ऐसे प्रेजेंट होते हैं जिनको डोमेन्स कहा जाता है। तो ये डोमेन अलग-अलग डायरेक्शन में रैंडमली पड़े हुए होते हैं, लेकिन जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड के ऊपर इनके, जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड इनके ऊपर आएगा तो चलो बुलावा आया है, मैग्नेट ने बुलाया है, तो ये रैंडम डायरेक्शन से क्या होंगे, सीधी एक डायरेक्शन में आ जाएंगे, जिससे मैग्नेटिक फील्ड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसको क्या कहते हैं, फेरोमैग्नेटिक, जिनका हाई मैग्नेटिक फील्ड होता है, ये परमानेंट मैग्नेट बन जाते हैं, जैसे F E C O N I इसका एग्जाम्पल हैं। एंटी फेरो, एंटी मीन्स इसका उल्टा, सोच रहे थे हम ये कि बहुत ज़्यादा मैग्नेटिक मिलेगा, क्यों? क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, लेकिन हुआ ये कि ये जो डोमेन है ये एग्जैक्ट अपोजिट डायरेक्शन में हो गई, जिसे दोनों कैंसिल आउट हो गए और मैग्नेटिज्म हुआ जीरो। जैसे एग्जांपल है एम एन ओ। लास्ट है फेरी मैग्नेटिक। फेरी मैग्नेटिक वो है जिसमें एक्सेक्ट एक्सपेक्ट होता है कि बहुत ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड मिलेगा, मैग्नेटिक करैक्टर मिलेगा, लेकिन उतना होता नहीं है। कारण फिर वही है कि डोमेन्स का अरेंजमेंट ऐसा होता है जिसकी वजह से magnetic field less than expected आता है। दो क्वेश्चन यहाँ पर और आपको याद रखने हैं, वन मार्क्स में बहुत बार जो पूछे जाते हैं। फेरोमैग्नेटिक, एंटी फेरोमैग्नेटिक को आप पैरामैग्नेटिक में चेंज कर सकते हैं टेम्परेचर बढ़ाकर, और एक ऐसा विशेष टेम्परेचर जिसके बाद फेरोमैग्नेटिज्म हासिल नहीं हो सकता, उसको कहा जाता है क्यूरी टेम्परेचर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके इस टॉपिक से बनते हैं, इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज के बारे में जानते हैं। पीजो इलेक्ट्रिसिटी क्या है? प्रेशर। जब किसी क्रिस्टल पर हम प्रेशर डालते हैं तो आयंस डिस्प्लेस होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, इसको पीजो इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। अगर आप उसको हीट करेंगे, पायरो मीन्स हीट, अगर आप हीट करेंगे तो हीट के कारण इलेक्ट्रिसिटी पैदा होगी, जिसको पायरो इलेक्ट्रिसिटी बोलेंगे। फेरो इलेक्ट्रिसिटी फिर मिलता जुलता नाम सा है। फेरो इलेक्ट्रिसिटी में क्या होगा, कुछ में डाइपोल्स परमानेंटली फिक्स हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही आप उसके ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे पोलराइजेशन चेंज हो जाती है। जैसे यहाँ पर है, पहले ये डिस्ट्रीब्यूटेड था, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया अलग-अलग इसमें डाइपोल्स बन गए हैं। इस कारण जो इलेक्ट्रिसिटी पैदा होती है वो है फेरो इलेक्ट्रिसिटी। और एंटी फेरो फिर उल्टा है, यानी कि जब डाइपोल्स बिल्कुल एक दूसरे से अपोजिट अरेंज हो जाएंगे तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी नहीं आएगी, जीरो आ जाएगी, वो एंटी फेरो इलेक्ट्रिसिटी है। इसका एग्जांपल याद रखेंगे आप, लेड जिरकोनेट है, P B Z R O three. इसके अलावा यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, कंडक्टर्स क्या हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को अच्छी तरह कंडक्ट करते हैं, जैसे मेटल्स हैं, इंसुलेटर जो नहीं करते हैं, सेमीकंडक्टर जो थोड़ा बहुत करते हैं। इसका कारण क्या है कि एक वैलेंस बैंड होता है जो फील्ड है भरा हुआ है इलेक्ट्रॉन से, और एक कंडक्शन बैंड है, तो मेटल्स में दोनों ओवरलैप करते हैं, तो आसानी से वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं और वो अच्छी तरह चल फिर, कंडक्टर मीन्स चालकता, चलना फिरना, जहां फ्री इलेक्ट्रॉन्स चल फिर सकते हैं वो कंडक्टिविटी है। इंसुलेटर में क्या होता है, ये जो गैप है ये बहुत ज़्यादा होता है, तो ये बेचारे वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन जंप करके कंडक्शन बैंड तक नहीं जा पाते, तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होती। सेमीकंडक्टर्स में क्या होता है, गैप होता है लेकिन वो थोड़ा होता है, कोशिश करके कुछ जंप करके पहुंच जाते हैं तो थोड़ी बहुत इलेक्ट्रिसिटी उसमें कंडक्ट हो जाती है। नो डाउट अगर आप इनका टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो टेम्परेचर बढ़ते ही और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स को हिम्मत मिलेगी और वो जंप करके आगे पहुंच सकते हैं, यानी कि इनकी कंडक्टिविटी भी इंक्रीज हो जाएगी। ईजिएस्ट क्वेश्चन है, दो टाइप के सॉलिड होते हैं, क्रिस्टलाइन, अमोर्फस। क्रिस्टलाइन वो हैं जिनमें कॉन्स्टिट्यूएंट्स का रेगुलर अरेंजमेंट होता है, इनमें रेगुलर नहीं होता है। इनके मेल्टिंग पॉइंट शार्प होते हैं, इनके शार्प नहीं होते हैं। ये ट्रू सॉलिड्स होते हैं, ये ट्रू सॉलिड्स नहीं होते, दे आर सूडो सॉलिड्स। जैसे ग्लास है, जैसे पाउडर है, पाउडर मतलब पीस दिए गए। अमोर्फस, इस अमोर्फस के नाम में ही ऐसा लग रहा है जैसे मरा हुआ है, तो ये पीसे हुए हैं, पाउडर लाइक सॉलिड्स हैं, ये ट्रू सॉलिड्स नहीं है। इंपॉर्टेंट बात, ये एन आइसोट्रोपिक हैं, ये कैसे होते हैं, आइसोट्रोपिक हैं। ए यहाँ है, उल्टा याद रखना, इस तरफ है। एन आइसोट्रोपिक क्या है, ऐसी जिसमें कुछ जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होते हैं जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है एटसेट्रा, उनकी डिफरेंट डायरेक्शन में वैल्यू डिफरेंट होती है, जबकि इनमें डिफरेंट नहीं होती। ये कैसे होते हैं, आइसोट्रोपिक होते हैं, मरे पड़े हैं, सीधे जाएंगे तो एक जैसी वैल्यू रहेगी। एन आइसोट्रोपी क्या है, the property in which the physical properties like refractive index have different values in different directions. इनको इजीली कट कर सकते हो, क्लीन क्लीवेज आता है इनका, इनका क्लीन क्लीवेज नहीं आता। यहाँ से वन मार्क में कई बार ये पूछते हैं कि जो विंडो पेन्स होते हैं पुरानी बिल्डिंग्स के, नीचे से मोटी क्यों हो जाती हैं, क्योंकि ग्लास एक अमॉर्फस सॉलिड है, सूडो सॉलिड है, यानी कि सुपर कूल्ड लिक्विड है, वो फ्लो कर जाता है, कई साल के बाद नीचे इकट्ठा हो जाता है। दूसरा पूछते हैं कि जो ग्लास है उसमें मिल्कीनेस क्यों आ जाती है, धुंधला क्यों हो जाता है, तो इसका कारण ये नहीं, इसका कारण आप क्या बताएंगे, एनीलिंग। एनीलिंग मीन्स एक बार गर्म होगा ग्लास, एक बार ठंडा होगा, इसकी वजह से उसमें मिल्कीनेस आ जाती है। चलते चलते लास्ट में एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, type of solid, ionic, molecular, covalent and metallic solids. Ionic वो हैं जिनमें आयंस होते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स काम करते हैं, हार्ड होते हैं, ब्रिटल होते हैं, सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं, मोल्टन और एक्वस स्टेट में करते हैं। मॉलिक्यूलर सॉलिड जिसमें मॉलिक्यूल्स हैं, थ्री टाइप के हैं, नॉन पोलर जैसे आई टू, सॉलिड CO2 जिसको आप ड्राई आइस बोलते हो या CH4, ये नॉन पोलर हैं। इसमें अट्रैक्शन कैसे होगा? इंड्यूस्ड डाइपोल। डाइपोल परमानेंट नहीं है, लेकिन कुछ समय के लिए जब इलेक्ट्रॉन इधर उधर जाएंगे तो पॉजिटिव नेगेटिव जब वो चक्कर लगाते हैं अलग अलग हो जाएंगे तो टेम्परेरी डाइपोल बनेंगे। तो टेम्परेरी डाइपोल्स के कारण इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बना रहेगा। पोलर का डाइपोल के कारण बना रहेगा dipole dipole attraction. Hydrogen bond वालों का आप फोन से देख रहे हो तो फोन को याद रखना, F O N, fluorine oxygen nitrogen hydrogen को जहां दिखाई देगा बॉन्डिंग हो जाएगी, जिसको हाइड्रोजन बॉन्ड कहते हैं। इनमें हाइड्रोजन बॉन्ड वाला फोर्स पाया जाएगा। कोवेलेंट में या नेटवर्क सॉलिड्स दो टाइप के हमने स्टडी करना है, एक डायमंड है एक ग्रेफाइट। आप बचपन से पढ़ रहे हैं, कोई खास बताने की बात नहीं है। मेटलिक सॉलिड्स में इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल आता है, जिसमें यह माना जाता है कि इलेक्ट्रॉन का समंदर है, सागर है, महासागर है, और इसके अंदर पॉजिटिवली चार्ज्ड जो पार्ट है मेटल का वो इसके अंदर तैरता रहता है। तो इलेक्ट्रॉन्स का सी है, इसीलिए इसको इलेक्ट्रॉन सी मॉडल भी कहा जाता है या इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल भी कहा जाता है। और ये पॉजिटिव पार्ट जो मेटल का है इनको कर्नेल्स भी बोलते हैं, कर्नेल्स इनको कहा जाता है। अट्रैक्शन बना रहता है इलेक्ट्रॉन और पॉजिटिव इन दोनों के बीच में, और इलेक्ट्रॉन के समुंदर में ये तैरते रहते हैं। इनमें जो काम करते हैं उन बॉन्ड्स का नाम है मेटलिक बॉन्ड्स। तो अब आखिर में नंबर है आपके लिए इंटरनेट दक्षिणा का, और वो ये है कि अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।